परिचय नमस्कार दोस्तों आपको अपना टेलिवीजिन, फ्रिज, डीवीडी प्लेयर, वीडियो गेम, कम्प्यूटर और फेक्स मशीन चलाने के लिए किस चीज की जरूरत पड़ती है? हाँ, विद्युत की. विद्युत सदै भी हमारे आसपास उपस्तित रहती है, क्यूंकि यह प्रकृतिक रूप से विद्यमान है. उधारन सरू, बिजली का चमकना, धर्ती और पादलों की बीच, इलेक्ट्रॉन का प्रवा है. आईए, इस विद्युत के बारे में विस्तार से जाने, उद्देशे. इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे. विद्युत को परिभाशित करना, विद्युत धारा और आवेश के बीच, संबंद इस्थापित करना, दो प्रकार की विद्युत की पहचान करना, विद्युत चालक और विद्युत रोधक को परिभाशित करना विद्युत। आप देर शाम को कैसे पढ़ते हैं? निश्चित ही, आप अपने कमरे में एक विद्युत बल्ब की सहायता से प्रकाश करते हैं। क्या आपको कभी जिक्यासा हुई है कि विद्युत बल्ब और ट्यूबलाइट कैसे दीप्थ होते हैं? उन्हें दीप्थ होने के लिए विद्युत की जरूरत होती है। विद्युद्धारा विद्युद्धार से होते हुए बल्व के फिलामेंट तक जाती है और उसे दीप्त होने तक गर्म करती है स्थिर विद्युद्ध जब हम अपने बालों में कंगी करते हैं और कंगी को कागस के छोटे टुकड़ों के करीब ले जाते हैं तो कागस के टु पहले एक ग्रीक व्यक्वी थेल्ज ने धाई हजार साल पहले धियान दिया था। थेल्ज ने देखा कि एमबर को रेशम के कपड़े से रगड़ने पर ये छोटे पंकों को आकरशित करता है। इसका कारण थिर विद्युत थी। धनात्मक और रनात्मक आवेश को समझने के लिए एक गतिविधी करें। एबोनाइट की एक छड़ लेजिए और इसे एक उनी कपड़े से रगड़िए। अब इस छड़ के बीच में धागा बांद के इसे लटका दीजिए। अब इसी प्रकार से एबोनाइट की एक और चड़ के पास ले जाएए। आपने क्या देखा। लटकती हुई चड़ दूसरी चड़ से दूर हट गई। अब शीशे की एक छड़ लीजिए और इसे एक रिश्मी कपड़े से रगड़िए। इस आवेशित शीशे की चड़ को लटकती हुई आवेशित एबोनाइट की चड़ के पास ले जाएए। आपने क्या देखा। लटकती हुई एबोनाइट की चड़ शीशे की चड़ के समी पा गई। धनात्मक और रणात्मक आवेश। एबोनाइट और शीशे पर उत्पन आवेश की प्रकृती भिन्न थी। इन दो प्रकार के आवेशों को धनात् धन के चिन यानि प्लस से प्रदैशित करते हैं और रणात्मक आवेश को रण के चिन यानि माइनस से प्रदैशित करते हैं। सिर्फ मानिता के लिए शीशे पर रेशम के रगणने से उत्पन आवेश को धनात्मक मानते हैं। और एबोनाइट को उनी कपड़े पर रगणन से उत्पन्न आवेश को रनात्मक मानते हैं पहले की गद्विधी के आधार पर हम कह सकते हैं कि समान आवेश एक दूसरे को विकरशित करते हैं और आसमान आवेश एक दूसरे को आकरशित करते हैं विद्युत धारा हमने अभी विद्युत आवेशों और वो एक दूसरे पर जो बल आरोपित करते हैं उसके बारे में पढ़ा हमने जाना कि आवेश दो प्रकार के होते हैं धनात्मक और रनात्मक जब आवेश एक पिंड से दूसरे पिंड में इस्था नांतरित होते हैं तो हम कहते हैं कि पिंड आवेशित हो गया है गतिशील या प्रवाहमान आवेश विद्युद्धारा का निर्मान करते हैं एक विद्युद्धारा रिनात्मक आवेशी इलेक्ट्रॉनों की गतिशीलिता से बन दी है इलेक्ट्रॉन का प्रवाह हमें विद्युद्ध प्रदान करता है विद्युद्धारा को एम मीटर से मापा जाता है विद्युत सेल ड्राइ सेल बैटरी का प्रयोग टार्च या रेडियो में विद्युत के स्रोत के रूप में प्रयोग करते हैं सभी बैटरियों में प्लस और माइनस निशान लगे दो टर्मिनल होते हैं जब धातू का तार इन दोनों टर्मिनलों को जोड़ता है तो रासाइनी कभी क्रिया द्वारा उत्पन्न इलेक्ट्रॉन तार के माध्यम से प्रवाहित होने लगते हैं और विद्युत धारा का निर्माण होता है ये इलेक्ट्रॉन रिणात्मक टर्मिनल से धनात्मक टर्मिनल की दिशा में प्रवाहित होते हैं अतासेल एक ऐसा यंद्र है जिसमें रासाइनी कूर्जा विद्युत उर्जा में परिवर्थित होती है विद्युत चालक और विद्युत रोधक कुछ धादूएं विद्युत धारा को स्वयम से प्रवाहित होने देती हैं दूसरी ऐसा नहीं करती जो पदार्थ स्वयम से विद्युत धारा को प्रवाहित होने देते हैं उन्हें विद्युत चालक कहते हैं लोहा, तांबा, ग्रास, ऐल्युमीनियम, चांदी, सौन, ग्रिफाइड इत्यादी, धातू, विद्युत चालक हैं वो पदार्थ जिन से होकर विद्द्ध धारो प्रवाहित नहीं होती उन्हें विद्ध रोधक कहते हैं विद्ध रोधक को विद्ध का कुछ अलग भी कहते हैं काघज, लकडी, प्लास्टिक, कपड़ा, ग्रपड, अधादू पदार्थ विद्ध रोधक है पेंजिल कीलीड ग्रिफाइट से बनी होती है ये कार्बन का एक रूप है यहां अधातू है लेकिन विद्युत चालक है कोई पदार्थ विद्युत का चालक है या नहीं इसका परिक्षन किया जा सकता है दिये गए पदार्थ को एक विद्युत परिपत की दो खुले हुए तारों के बीच रखिए इन दोनों तारों के मुक्त सिरों को पास लाइए और दोनों को एक दूसरे को सपर्ष करने दीजिए यदि बल्ब दीप्थ हो जाता है तो पदार्थ विद्युत चालक है अन्यथा या एक विद्युत रोधक है विद्युत चालक और विद्युत रोधक विद्युत का प्योग करते समय चालक और रोधक दोनों का महत्व होता है तांबे या दूसरे धातु की तार को विद्युत आप पूर्थी के लिए प्योग्त किया जाता है लेकिन इसी के साथ इन धातू के तारों पर सुरक्षा के लिए विद्युत रोधक धातूं जैसे प्लास्टिक या रबड की परत चढ़ाई जाती है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षे बेंद्वराएं विद्युत उर्जा का एक प्रकार है आवेश सदेव एक साथ आते हैं समान आवेश विकरशित करते हैं और आसमान आवेश आकरशित करते हैं इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं बिजली का चमकना आकाश में विद्युत का निर्वर्टन है सेल विद्युत धारा का स्रोत है सेल एक यंद्र है जिसमें रासाइनिक उर्जा विद्ध उर्जा में परिवर्थित होती है सेल के युग्म को बैटरी कहते हैं विद्ध धारा मापी यंद्र को एम मीटर कहते हैं धातू और अकारबनिक लवन अच्छे विद्ध चालक होते हैं अधातू और कार्बनिक योगिक विद्जत रोधक होते हैं।